जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। यहाँ पर जीवन परिचय लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर लीलाधर जगुड़ी जी का। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। और सेल्फ स्टडी क्लासेस से आप डाउनलोड कर लें, जहाँ पर आपके लिए हिंदी साहित्य का संपूर्ण कोर्स, हिंदी साहित्य की टेस्ट सीरीज आपके लिए यहाँ पर उपलब्ध है बहुत ही कम दामों में। यहाँ पर आपको 2020 टेस्ट सीरीज फ्री करवाई जाती है सप्ताह में दो दिन, तो इससे भी आप अवश्य जुड़ें। Self study classes app download करना है प्ले स्टोर से और अपनी तैयारी में लग जाना है। लीलाधर जगुड़ी जी से संबंधित फर्स्ट क्वेश्चन की बात करें, लीलाधर जगुड़ी किस काव्यधारा के कवि हैं, ये आपको यहाँ पर बताना है, बताइए। तो आपका यहाँ पर जो सही आंसर है वह है आपका राइट आंसर यहाँ पर सी, यानी कि नई कविता सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर दो पूछा है, लीलाधर जगुड़ी को किस काव्य के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया? महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया है, तो वह कौन सा काव्य है? अनुभव के आकाश में चांद, जितने लोग उतने प्रेम, नाटक जारी है इस यात्रा। तो इनके लिए जो काव्य माना जाता है इनका अनुभव के आकाश में चांद, इसके लिए इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था। लीलाधर जगुड़ी जी को किस वर्ष साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था, किस वर्ष दिया गया था ये बताना है। क्वेश्चन नंबर तीन है और तीन का सही आंसर है बी, यानी कि उन्नीस सौ संतानवे। आपका सही आंसर है उन्नीस सौ संतानवे को साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था लीलाधर जगुड़ी जी को। लीलाधर जगुड़ी जी को व्यास सम्मान किस वर्ष दिया गया था ये बताना है। 2018 में, 2019 में, 2016 में, 2017 में। तो क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर है चार और चार का राइट आंसर है 2018, यानी कि विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर पाँच पूछा है, लीलाधर जगुड़ी को किस काव्य के लिए व्यास सम्मान दिया गया था? अनुभव के आकाश में चांद, जितने लोग उतने प्रेम, नाटक जारी है इस यात्रा में। तो किस काव्य के लिए इनको व्यास सम्मान दिया गया था? तो राइट आंसर है आपका यहाँ पर नाटक जारी है, विकल्प नंबर आपका सी राइट आंसर होगा। लीलाधर जगुड़ी जी का जन्म कहाँ हुआ था? क्वेश्चन नंबर छः है और छः का राइट आंसर बताना है। दो विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं और आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही आंसर होगा धनगढ़ टिहरी गढ़वाल उत्तराखंड में इनका जन्म हुआ था। तो विकल्प number D right answer. Leeladhar Jagudi का जन्म कब हुआ था ये बताइए। महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया है, इनका जन्म कब हुआ था बताइए।
तो आपका यहाँ पर सही आंसर है क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर सात पूछा है, विकल्प नंबर एक राइट आंसर है 1940 ईस्वी में इनका जन्म हुआ था लीलाधर जगुड़ी जी का। क्वेश्चन नंबर आपका आठ पूछा, लीलाधर जगुड़ी का प्रथम काव्य कौन सा है? इनका प्रथम काव्य आपसे पूछा है, बताइए। तो इनका प्रथम काव्य माना जाता है कौन सा? विकल्प नंबर एक यानी कि शंखमुखी शिखरों पर इनका प्रथम काव्य माना जाता है। बिल्कुल सही आंसर होगा विकल्प नंबर एक। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा काव्य लीलाधर जगुड़ी का नहीं है? देखिए नहीं पूछा है आपसे यहाँ पर, तो नहीं में बताना है, बताइए कौन सा काव्य लीलाधर जगुड़ी का नहीं है? तो आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा बलराम के हजारों नाम, ये जो है राइट आंसर है, डी सही आंसर होगा। लीलाधर जगुड़ी का नाटक है कौन सा है? एक और अजनबी, जादू का कालीन, तीन कैदें, पांच बेटे। क्वेश्चन नंबर दस और दस का सही आंसर बताना है। तो लीलाधर जगुड़ी का नाटक कौन सा है? तो बिल्कुल सही राइट आंसर है पांच बेटे, विकल्प नंबर सी आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन आपका यहाँ पर ग्यारहवां क्वेश्चन क्या पूछा गया है तो देख लेते हैं। नाटक जारी है काव्य का प्रकाशन वर्ष आपके लिए यहाँ पर बताना है, बताइए। नाटक जारी है काव्य का प्रकाशन वर्ष कब हुआ? तो सही आंसर है ग्यारह का एक सही आंसर होगा उन्नीस सौ बहत्तर में। रात अभी भी मौजूद है काव्य का प्रकाशन कब हुआ? क्वेश्चन नंबर बारह है। रात अभी भी है काव्य का प्रकाशन आपको बताना है। रात अभी भी मौजूद है काव्य का प्रकाशन पूछा है, क्वेश्चन नंबर बारह है और सही आंसर है उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी राइट आंसर होगा। इनमें से कौन सा काव्य लीलाधर जगुड़ी का नहीं है? नहीं पूछा है आपसे यहाँ पर भी, बताइए नहीं है। कौन सा काव्य लीलाधर जगुड़ी का नहीं है? तो तेरह का सही आंसर है आपका विकल्प नंबर यहाँ पर सी, ये क्या है? एक और आकाश की खोज, विकल्प नंबर सी आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपसे चौदह पूछा है, घबराए हुए शब्द काव्य का प्रकाशन कब हुआ? क्वेश्चन नंबर चौदह में बताना है, घबराए हुए शब्द काव्य का प्रकाशन उन्नीस सौ इक्यासी, उन्नीस सौ बयासी, उन्नीस सौ पचासी, उन्नीस सौ छियासी। तो सही आंसर है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर सी राइट आंसर है, यहाँ पर उन्नीस सौ इक्यासी आपका सही आंसर होगा। उन्नीस सौ इक्यासी राइट आंसर है, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। यहाँ पर अपन ने देखे बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे लीलाधर जगुड़ी जी से संबंधित। तो कैसा लगा ये वीडियो कमेंट में जरूर बताएं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। सेल्फ स्टडी क्लासेस आप डाउनलोड किए, हिंदी साहित्य का संपूर्ण कोर्स यहाँ पर आपके लिए उपलब्ध है और यहाँ पर आपके लिए क्या है टेस्ट सीरीज भी उपलब्ध है हिंदी साहित्य की। तो प्ले स्टोर पर जाइए, सेल्फ स्टडी क्लासेस आप डाउनलोड कीजिए और सरसा पब्लिकेशन कविमाला वस्तुनिष्ठ प्रश्न की ये बुक है, तो आप इसको भी खरीद सकते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।